अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मेरा नाम अम्मार मुजाहिद है और आज के इस लेक्चर में हम exercise 3.8 के नेक्स्ट फाइव क्वेश्चंस 11 से 15 तक सॉल्व करेंगे। related rates का हमारा टॉपिक चल रहा था। आपको मैं पहले भी इसको बता चुका हूँ। related rates का सिंपली मतलब ये है कि जब आप दो रेट्स को या यूँ कहिए दो डेरिवेटिव्स को रिलेट कर रहे होते हैं, आप ये देखना चाह रहे हैं किसी एक क्वांटिटी में तब्दीली दूसरी क्वांटिटी में चेंजिंग पर कैसे असरअंदाज होती है। ठीक है, एक क्वांटिटी में चेंज में गिवन है आपके पास, उसको सामने रखते हुए उसके रिलेटेड क्वांटिटी में चेंज फाइंड करना चाह रहे हैं। तो ये सिक्स स्टेप्स गिवन है जिसको यूज़ करते हुए आप किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं related rates के। पहले भी बता चुका हूँ कि सबसे पहले आपने पिक्चर ड्रा करनी है अगर पॉसिबल हो तो, और उसमें वेरिएबल्स और कॉन्स्टेंट्स आपने सिंपली मेंशन कर देने हैं। टी को हम टाइम के लिए यूज़ किया करेंगे एंड then numerical information, जो क्वांटिटीज़ जिनकी वैल्यूज़ गिवन हैं वो आपने मेंशन कर लेनी है। उसके बाद आपको जो फाइंड आउट करना है, जो रेट मेजर करना है वो लिख सकते हैं। अच्छा, यहाँ से मेनली स्टार्ट होता है पॉइंट नंबर फोर से। ये एक इम्पोर्टेंट काम है कि आपने सबसे पहले वो इक्वेशन लिखनी है जो कि वेरिएबल्स को रिलेट कर रही है। ठीक है, यानी एक वेरिएबल में चेंज गिवन होगा, दूसरे वेरिएबल में चेंज आपने मेजर करना होगा, तो उन बेसिकली वेरिएबल्स को रिलेट करने वाली इक्वेशन या तो गिवन होगी या हमें वो फाइंड करनी पड़ेगी। ठीक है, उसके बाद फिर से आपने कोई मुश्किल काम नहीं है, डिफ्रेंशिएट कर देना है उसको with respect to t and then given values को पुट करते हुए आप अपनी रिक्वायर्ड वैल्यू जो आपसे पूछी गई है वो फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताकि वीडियोज़ आपके पास ख़ुद पहुंचती रहें। और साथ ही में अगर आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं, कुछ समझ आ रहा है तो इसको लाइक भी किया करें। इससे चैनल की और वीडियो की रीच बढ़ती है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। ओके, तो अलेवन क्वेश्चन पे आ जाएं जी। देखें, इसमें सबसे पहले इसको अच्छे तरीके से समझें। मेंशन है कि if the original 24 metre edge length, जिसको एक्स से रिप्रेजेंट किया गया है, किसी क्यूब की डिक्रीज़ हो रही है। एज लेंथ, मैं चलें पिक्चर मैंने ऑलरेडी बनाई हुई है, लेट से हम ये एज लेंथ है आपके पास, ये डिक्रीज़ हो रही है। किस रेट से डिक्रीज़ हो रही है गिवन है फाइव मीटर पर मिनट, यानी ये एक मिनट में पाँच मीटर कम हो रही है। तो इसको हम फिर क्या लिखेंगे, एक्स से उसने इसको रिप्रेजेंट किया हुआ है तो चेंज को d x over d t लिखेंगे। और चूंकि ये डिक्रीज़ हो रही है, आप जानते हैं डेरिवेटिव माइनस में हो तो हम डिक्रीज़ उसमें लेते हैं, तो ये माइनस फाइव मीटर पर मिनट होगा, ऐसे ही है। तो This is what we are given. Measure क्या करना है, when x is equal to 3 meter, जब आपके पास ये 3 मीटर होगी आपने रेट मेजर करना है या चेंज कह लें surface area में। हाँ, rate, uh, does the cube's surface area changes, और उसके बाद सेकंड पार्ट में volume चेंजेस, ठीक है। ओके, सो अब देखें ना, चूँकि हमारे पास एक वेरिएबल x है और दूसरा इस केस में आ गया surface area, तो surface area का फॉर्मूला हमारे पास वो काम करेगा जो कि बेसिकली हमारे दो वेरिएबल्स को रिलेट करता है। तो क्या फॉर्मूला होता है surface area का, यानी इसकी जो सरफेसेज हैं उनका एरिया मालूम करना है। कितनी सरफेसेज हैं टोटल? 1, चलें काउंट कर लेते हैं। नीचे वाली जो है 2, दिस राइट साइड वाली 3, ऊपर वाली 4, और ये अगली तरफ वाली 5, और ये हमारे वाली तरफ वाली, ठीक है, इसको हम चलें यहाँ पे लिख लेते हैं 6। तो 6 हैं टोटल, और एक जो आपके पास, अ, सरफेस है उसका एरिया क्या होगा, क्योंकि वो स्क्वायर है, x टाइम्स x, तो x स्क्वायर बनेगा। तो ये x square plus x square plus x square 6 time होगा, जिसको हम लिख सकते हैं सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो when x is equal to 3, you have to basically find out change in surface area, I mean ds over dt। आप लिख सकते हैं at x is equal to 3। That's it. Main काम हो चुका है। अब आगे आपको सिंपली इसको करना है differentiate ds over dt। तो 6 is a constant as it is आ जाएगा, x square का डेरिवेटिव होता है 2x, and then using chain rule dx over dt, सही है, which can be written as 12 times x multiply dx over dt। अब आपके पास वैल्यूज़ गिवन हैं, x की वैल्यू जो 3 पर आपने करना है, आप you can, you can write basically at x is equal to 3 ds over dt is equal to 12 multiply 3, और dx over dt भी गिवन है which is minus 5। लें जी, सिंप्लीफाई करेंगे तो ये माइनस का 15 मल्टीप्लाई 12 इज़ माइनस 180, बिल्कुल ठीक है। और ये surface area है तो इसका यूनिट फिर आपके पास क्या होगा, मीटर स्क्वायर पर मिनट। अब माइनस का मतलब है डिक्रीज़ हो रहा है, तो 180 मीटर स्क्वायर एक मिनट में डिक्रीज़ होगा इसका surface area. So this is change in surface area, ठीक है। अब हमें इसके volume में चेंज मेजर करना है, तो volume में बिल्कुल सेम लाइंस पे आपको सॉल्व करना होगा इसको भी। सबसे पहले वो इक्वेशन जो कि वेरिएबल्स को रिलेट कर रही है, और वो होगी volume का फॉर्मूला। तो क्यूब के volume का फॉर्मूला, हाँ जी, x इसकी edge length है, तो x multiply x multiply x, length multiply height multiply width, which is going to be x cube. और we need to find out again dv over dt, when x is equal to three. सही है, तो आप अपने इस फॉर्मूला को, इस रिलेशन को डिफ्रेंशिएट करेंगे। So d v over d t का आंसर हमारे पास क्या बनने वाला है जी, एक्स क्यूब का डेरिवेटिव होगा three x square, then x का derivative d x over d t, लगा दीजिए जी इसमें वैल्यूज़। एक्स की वैल्यू है थ्री और d x over d t की वैल्यू गिवन थी जो यहाँ पर भी पुट की है minus five. So this is going to be three multiply three square multiply minus five. तो ये nine multiply three is twenty seven and this multiply five is minus का वन थर्टी फाइव। माइनस फिर से ये शो कर रहा है। अब चूँकि ये देखें ना, सॉरी ये D S over D T है, नहीं जी नहीं, D S over D T नहीं है, D V over D T है, ये वॉल्यूम में चेंज है, वॉल्यूम का यूनिट क्यूब होता है, तो इसका मतलब है 135 मीटर क्यूब डिक्रीज़ हो रहा है वॉल्यूम उसका एक मिनट में। कब? When x is equal to three, यानी जब एज की लेंथ थ्री यूनिट थी, ठीक है, थ्री मीटर थी। लें जी, this is our question number 11। 12 question almost similar है, इसमें भी क्यूब गिवन है, surface area इस मरतबा वो कह रहा है जी इंक्रीज हो रहा है 72 इंच स्क्वायर एक सेकेंड में। At what rate is the cube volume changing when the edge length is x is equal to 3? तो गिवन इंफॉर्मेशन सबसे पहले लिखते हैं। Uh, well, so ds over dt is equal to this 72 inches, इस मरतबा इंचेस में उसको मेजर कर रहा है, uh, पर सेकंड और टाइम को सेकंड में। What we need to find is dv over dt. dv over dt हमें फाइंड आउट करना है कब? When x is equal to 3, edge length जो उसकी होगी 3 होगी। अब देखें ना, दो वेरिएबल इस मरतबा वॉल्यूम और सरफेस यूज़ हो रहे हैं। आप चाहें तो इनको पहले रिलेश-, रिलेट कर सकते हैं ना, फॉर्मूला इनका गिवन है, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इस मरतबा आप पैरेलल चलें, साइड बाय साइड। देखें एस का फॉर्मूला आपको पता है क्या फॉर्मूला होता है इसका, सरफेस, अ, एरिया जो हमारे पास क्यूब का है, दिस इज सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है। चलें बल्कि मैं इस तरफ ना कलर चेंज करता हूँ, एक मिनट ज़रा, तो हम ग्रीन में लेकर चलते हैं। Okay all right, well so d v over d t, v का फार्मूला हम जानते हैं एक्स क्यूब है। D v over d t क्या बनेगा, d v over d t is equal to three x square d x over d t. अब देखें चूँकि हमें d v over d t चाहिए, इसको मेजर करने के लिए एक्स गिवन है, d x over d t नहीं गिवन, तो वो हम यहाँ से फाइंड करेंगे। कैसे, इसको ज़रा डिफ्रेंशिएट कीजिए। तो d s over d t पिछले क्वेश्चन की तरह जैसे हमने पहले किया है, सिक्स कांस्टेंट है, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव होगा टू एक्स जो कि बन जाएगा ट्वेल्व एक्स, और साथ में d x over d t. अब यहाँ से आप d x over d t की वैल्यू फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि d s by d t change in s भी गिवन है विच इज़ 72, equal to 12 multiply 3, क्योंकि x is equal to 3 पर हमने ये सारा काम करना है ना, and d x over d t. Okay, now यहाँ से 12 टाइम 3 इज़ 36, जो कि इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो फिर क्या बनेगा, डिवाइड करेंगे 2 आंसर आ जाएगा, d x over d t का आंसर 2 आ जाएगा। अब इसको ज़रा यहाँ पे पुट कर सकते हैं, तो we have d v over d t is equal to 3 multiply x की वैल्यू भी 3 है इस केस में, 3 3 स्क्वायर, और साथ में d x over d t is equal to 2। तो क्या आंसर बनेगा फिर इसका, nine three twenty seven multiply two is fifty four. लें जी, 54 inches cube, oh sorry inches cube per second. लें जी, this is the change in volume when x is equal to 3। तो ये भी एक अप्रोच है क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। ओके, नेक्स्ट Question नंबर 13 में we have given a right circular cylinder, ठीक है, this is given a right circular cylinder. R से उसको radius को रिप्रेजेंट किया जा रहा है, h उसकी हाइट है, और इसको उसने खुद ही कह दिया कि related to the cylinder's volume V by this formula. हम जानते हैं volume का ये फार्मूला होता है। सबसे पहले आपने पार्ट में क्या करना है, वी में चेंज, यानी volume में चेंज मेजर करना है, किसको किसके रिलेटेड, h के रिलेटेड, यानी जब आपके पास h में चेंज आएगा, और इस दौरान आपने r को constant लेके चलना है, constant मतलब कोई फिक्स है। फिर b में भी एग्जैक्टली सेम काम करना है, dv over dt related to dr over dt करना है, और जब h को आपने constant रखना है। और थर्ड में फिर आपने किसी को constant नहीं रखना, इन टर्म्स ऑफ बोथ आपने dv over dt को रिप्रेजेंट करना है। तो ये भी बिल्कुल सिंपल होने वाला है। फार्मूला आपके पास गिवन है v is equal to pi r square h। याद रहे ये इसके volume का फार्मूला है राइट सर्कुलर सिलेंडर के। तो dv over dt, dv over dt, अब इसमें देखें r को उसने कहा है constant रखना है, तो r स्क्वायर भी constant होगा ऑफ कोर्स, पाई आर स्क्वायर दोनों constant है, डेरिवेटिव सिर्फ अप्लाई होगा h पर जो कि बन जाएगा dh over dt, and that's it. यही है क्वेश्चन आपका, ठीक है। dv over dt को हमने रिप्रेजेंट किया in terms of dh over dt। इसी तरह से एग्जैक्टली सेम लाइंस पर आपको इसका बी पार्ट भी करना है। चलें हम आगे ही कर लेते हैं। मैं एक मरतबा फिर से फार्मूला लिख देता हूँ, पाई आर स्क्वायर एच। तो अब फिर से आपने इसको डिफ्रेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू टी। इस मरतबा एच को आपने constant लेके चलना है, ये देखें बी पार्ट में, तो पाई और एच को ज़रा आप कर लें साइड पे, आर स्क्वायर का डेरिवेटिव लेंगे यूजिंग पावर रूल बन जाएगा टू आर, साथ में आर का derivative which is d r by d t, which can be rewrite two pi r h d r over d t, that's it.
ठीक है, this is dv over dt in terms of dr over dt। ठीक है, तो वॉल्यूम के और radius के चेंज को आपने रिलेट किया है बेसिकली। ठीक है, अब इनमें से कोई एक चेंज गिवन हो आप दूसरा चेंज इजीली फाइंड कर सकते हैं किसी पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर। ओके, सी पार्ट में आपने dv over dt को फाइंड करना है in terms of dr over dt and dh over dt both। तो इसमें दोनों कांस्टेंट नहीं है, तो क्या करते हैं इस सूरत में फिर हम, चलें वैसे लिखने की ज़रूरत नहीं है दोबारा फार्मूला, मैं डायरेक्टली करता हूँ इसको dv over dt। इस मरतबा याद रहे सिर्फ पाई कांस्टेंट आपका ये फार्मूला है ना, तो इसमें सिर्फ पाई कांस्टेंट है, उसको लिखा रहने दें। आर और एच चूँकि दोनों वेरिएबल्स हैं तो आप फिर यहाँ पर किस रूल का इस्तेमाल करेंगे, प्रोडक्ट का, चूँकि प्रोडक्ट में आ गए हैं। तो फर्स्ट फंक्शन यानी आर स्क्वायर को एज इट इज़, एच का derivative d h over d t plus r square का डेरिवेटिव जो कि बनेगा two r d r over d t, और इस मरतबा एच को आप रखेंगे एज इट इज़। बस सिंप्लीफाई कर लें इसको, तो ये बन जाएगा आपके पास सिंपली पाई को भी मल्टीप्लाई कीजिए, pi r square d h over d t plus two pi r and h d r over d t. लें जी, this is change in volume in terms of change in height and change in radius. In fact अगर आप ऑब्जर्व करें ना तो बेसिकली इन दोनों का हमने ऐड ही किया हुआ है ना, dv over dt को और dv over dt, इन दोनों को ऐड किया तो एक्चुअली वो चीज़ बन गई। ऑल राइट, एग्जैक्टली सिमिलर क्वेश्चन है, आई थिंक आपको खुद ट्राई करना चाहिए। शेप गिवन है, गिवन जो है वो डिफरेंट है, इस बार circular cone गिवन है, दिस वन, ये इसकी radius है, हाइट है, वॉल्यूम उसका one over three pi r square h है। एग्जैक्टली सेम काम आपको करना है, dv over dt related to dh over dt, r को कांस्टेंट रखें और फिर एच को कांस्टेंट रखें और उसके बाद फिर कांस्टेंट किसी को भी नहीं रखना और आपने उसको in terms of both change measure करना है। तो मैं चलें कर देते हैं डायरेक्टली, क्विकली देख लेते हैं इसको। सबसे पहले dv over dt, formula मैं नहीं लिख रहा, आप लिख लीजिएगा। पहले आर को कांस्टेंट रखना है, वन ओवर थ्री भी ऐसे ही रहेगा, पाई भी ऐसे ही रहेगा, आर स्क्वायर भी ऐसे ही रहेगा, सिर्फ एच का डेरिवेटिव आएगा जो कि very simple d h over d t बन जाएगा। नहीं जी, एक लाइन का काम था। बी पार्ट पे आ जाएं। अब आपको एच को कांस्टेंट रखना है, तो dv over dt one over three as it is constant है, पाई भी कांस्टेंट है और उसने क्या दिया, एच को भी कांस्टेंट रखना है, ठीक है। आर स्क्वायर को सिर्फ डिफ्रेंशिएट करना है जो कि बनेगा two r d r over d t थोड़ा इसको रीराइट करें तो two over three pi radius r and then h, साथ में d r over d t लें जी, ठीक है। And finally d v over d t related to d r over d t and d h over d t. तो इस केस में हम फिर से प्रोडक्ट रूल का इस्तेमाल कर लेंगे और वन ओवर थ्री भी कांस्टेंट है, बाहर रहने दें, पाई भी कांस्टेंट है, तो आर स्क्वायर और एच, ये देख लें फार्मूला, सिर्फ आर स्क्वायर और एच प्रोडक्ट में है तो यहाँ पे प्रोडक्ट रूल लग जाएगा। पहले आर स्क्वायर को एज इट इज़ रखें, एच का derivative d h over d t plus r square का derivative two r d r over d t और h as it is, multiply कर लें इसको अंदर तो ये बन जाएगा one by three pi r square d h by d t plus two by three, two by three pi r h d r over d t. लें जी, दिस इज़ द इक्वेशन जो कि इन तीनों चेंजेस को रिलेट कर रही है। V में change in terms of change in height and change in radius. Okay, चलें जी, लास्ट क्वेश्चन है आज के इस लेक्चर का, तो इसको थोड़ा समझ लेते हैं। ये इलेक्ट्रिक सर्किट हमारे पास गिवन है, इसमें V वोल्टेज को रिप्रेजेंट कर रहा है जिसको हम वोल्ट्स में मेजर करते हैं, I जो है वो करंट को मेजर कर रहा है, एम्पेयर्स में मेजर करेंगे, आ, करंट को सॉरी रिप्रेजेंट कर रहा है, एम्पेयर्स में मेजर करेंगे, और R रेजिस्टेंस के लिए है, ओहम्स में मेजर करेंगे, ठीक है। और ये उसने एक इक्वेशन दे दी है जो कि फार्मूला है वोल्ट का, सॉरी वोल्टेज का, आ, और यही बेसिकली रिलेट भी करती है इन तीनों वेरिएबल्स को। Well, well, so, uh, suppose that V is increasing at the rate of D, uh, 1 volt per second. V जो है वो increase कर रहा है इस रेट से, I decrease कर रहा है इस रेट से 1 over 3 ampere per second, और T जो है वो डिनोट कर रहा है टाइम को इन सेकेंड्स। तो ये चार पार्ट्स हैं। देखें इसके पहले दो पार्ट्स तो बिल्कुल सिंपल हैं क्योंकि वो आपको क्वेश्चन की स्टेटमेंट पढ़ने से ही मिल जाएंगे। उसने बताया है कि आपने V में चेंज बताना है, वो तो उसने दिया हुआ है, V is increasing at the rate of 1 volt per second। तो क्या होगा फिर, dV over dt, इसका आंसर सिंपल 1 वोल्ट पर सेकेंड जो कि गिवन था बेसिकली। ओके, बस हमें इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करनी थी यहाँ से। बी पार्ट में भी ऐसे ही है, आई में चेंज उसने कहा है जो कि हमें गिवन है, I is decreasing, डिक्रीजिंग के लिए हम जानते हैं डेरिवेटिव डिक्रीज करे तो वो नेगेटिव में होता है, तो d I over d t answer इसका उसने बताया वन ओवर थ्री है, बट ये बनेगा minus one by three. I amperes में मेजर करते हैं तो minus one over three ampere per second, यानी one by three ampere decrease हो रहा है एक सेकेंड में। ओके, नेक्स्ट आपके पास है जी what equation relates d r over d t to d v over d t and d I over d t.
तो इसके लिए सिंपल हम जानते हैं गिवन इक्वेशन जो कि वेरिएबल्स को रिलेट कर रही है हमें उसे डिफरेंशिएट कर देना है, ऐसे ही है ना। तो what is the equation given, V is equal to I R. हमें आर में चेंज को रिप्रेजेंट करना है in terms of these two. तो इसका तरीका ये हो सकता है आसान कि आप आर को पहले ही अलहदा कर लें, तो फिर आर की क्या वैल्यू बनेगी, वी ओवर आई आ जाएगी। अब आप इसको डिफरेंशिएट कर लें, I mean D R over D T find कर सकते हैं, और राइट साइड जो कि क्वोशेंट की फॉर्म में है तो क्वोशेंट रूल लग जाएगा। डिनोमिनेटर का स्केयर, डिनोमिनेटर को ऊपर एज इट इज़, न्यूमरेटर वाले वेरिएबल का डेरिवेटिव माइनस अपोजिट कर दें, यानी पहले आई एज इट इज़ था और आई का derivative V as it is. लें जी D I over D T, this is the equation. बाकी इसको आप चलें हम लिख लेते हैं, वन ओवर आई स्केयर को अलहदा कर लें, अदरवाइज आंसर वैसे यही है, थोड़ा रीराइट कर लेते हैं। I multiply D V over D T minus V multiply change in current, ठीक है। लें जी, ये इक्वेशन है जो कि D R over D T को रिलेट कर रही है इन दोनों चेंजेस से। ऑल राइट, अब लास्ट क्वेश्चन भी एग्जैक्टली इसी के सिमिलर है, यानी इसी रिलेशन को, इसी चेंज को यूज़ करते हुए कुछ वैल्यूज़ गिवन हैं, आपने आर में चेंज मेजर कर लेना है। वो कह रहा है जी find the rate at which R is changing when V is 12 volts and I is equal to 2। तो this is the last part, last question का लास्ट पार्ट है। तो बेसिकली हमें D R over D T ही मेजर करना है, लेकिन कब, when V is equal to 12 and I is equal to 2। तो ये लगा दीजिए वैल्यूज़ दोनों इसमें, 1 over two square, I is given 2, D V over D T थोड़ा ऊपर नज़र दौड़ाएं ज़रा, फर्स्ट पार्ट में गिवन है 1 और D I over D T भी यहाँ पर गिवन है माइनस वन बाई थ्री, तो ये बनेगा 2 multiply 1 minus V is equal to है 12 के, और D I over D T अभी ऊपर देख के आए हैं माइनस वन बाई थ्री। तो सिंप्लीफाई कर लीजिए, 3 टाइम्स 4 इज़ 12, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस, तो अंदर बनेगा 4 plus 2 6 divided by this 2 square 4। Cancel करेंगे तो ये बन जाएगा 3 ओवर 2, क्योंकि ये आपके पास आर में चेंज है, इसको फिर हम कहेंगे this is ohms per second, 3 over 2 ohms per second resistance जो है आपके पास, ठीक है। ओके, तो अब लास्ट उसने एक और बात पूछी है कि आर इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज कर रहा है। हाँ जी, क्या कर रहा है, कैसे पता चलना था, साइन से, बिल्कुल।
तो इस केस में चूँकि आर का साइन पॉजिटिव है, का मतलब है हमारे पास आर जो है वो इंक्रीज़ कर रहा है इस रेट से three over two ohms per second के हिसाब से। ओके, आज के लिए फिर इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन टू ट्वेंटी तक। तो आज के लेक्चर में कोई क्वेश्चन क्यूरी हो तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, otherwise thank you very much.